आज हम लोग बात करने जा रहा है एक पच्चीस रुपये का पेनी स्टॉक को लेके। ये स्टॉक को लेके मैं क्यों डिस्कस कर रहा हूँ, इसका पीछे मेरा दो रीज़न है, वो दो रीज़न भी मैं बताऊंगा। उसका पहले स्टॉक का नाम बता देता हूँ और उसका पहले एज ए फॉर्मेलिटी स्टॉक ये जो कंपनी है ये क्या करती है, इसका क्या प्रोडक्ट्स है, इसका क्लाइंट्स क्या है, वो सब कुछ डिस्कस करूँगा बहुत ही कम टाइम के अंदर। और उसके बाद जो है वो दो रीज़न मैं बताऊँगा और इसमें आपको एंट्री लेना है या नहीं लेना है ये भी मैं बताऊँगा। दोस्तों स्टॉक का जो नाम है Texmo pipes and products limited, Texmo pipes and products limited stock का आज का दिन का मतलब लास्ट ट्रेडिंग डेज का जो प्राइस था 24.65 है, 25 रुपये से भी कम का प्राइस है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को फिर से ये चीज़ बताऊं कि वीडियो को पूरा देखिए, स्टॉक का नाम देख के आप जाएंगे तो स्टॉक में कुछ अलग मतलब आपको पूरा समझ में नहीं आएगा कि स्टॉक में क्या रीज़न है और स्टॉक में एंट्री लेना है या नहीं लेना है। ये सब कुछ डिस्कस करने का पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी का अभी सब्सक्राइब कीजिए, ऐसे ही बहुत सारा अच्छा अच्छा पेनी स्टॉक और स्टॉक मार्केट का अपडेट पाने के लिए। तो दोस्तों अभी जैसा स्क्रीन में आप लोगों को विजिबल है कि Texmo pipes and products limited ये क्या करती है, ये मेनली जो है प्लास्टिक प्रोडक्ट्स का बिजनेस करता है, प्लास्टिक प्रोडक्ट्स का बिजनेस करता है। और स्टॉक का मैं प्रोडक्ट्स का बात करूँ तो कि कंपनी क्या-क्या चीज़ मैन्युफैक्चर करता है और उसका बिजनेस करता है, उसमें से ये है कि submersible column pipe, CPVC pipes and fittings, SWR pipes and fittings, उसके बाद है HDP sprinkler pipes and fittings, fittings के अंदर एल्बो टी वगैरह सब कुछ रहते हैं, rigid PVD pipe, PVC pipes and agricultural fittings, casing pipes for tubewell, इसके साथ आप लोग ऑलरेडी पहचानते हो ये सब पाइप को, HDP coils, PLB HDP duct, conduits pipe, उसके बाद है plumbing pipes and fittings, suction hose, solvent cement, drip irrigation systems, garden pipes, ये सब प्रोडक्ट्स जो है कंपनी का, और भी बहुत सारा प्रोडक्ट्स है। ये कंपनी का मैं क्लाइंट का बात करूँ तो कि ये सब जो प्रोडक्ट्स है ये कौन खरीदता है, उसमें से है BSNL, CSIDC, Gujarat water supply and sewerage board, उसके बाद है इंडियन रेलवेज, उसके बाद है MTNL and power grid corporation of India जैसा बहुत बड़ा बड़ा कंपनी के साथ इनका जो है कॉन्ट्रैक्ट है। और उन्होंने जो है ये सब कंपनी जो है ये Texmo pipes and products limited का क्लाइंट्स है। ये सब क्लाइंट्स कंपनी को देख के आपको इतना तो समझ में आ गया होगा कि कंपनी का बिजनेस कितना अच्छा चल रहा है कि जब ऐसा ऐसा बड़ा कंपनी के साथ इनका बड़ा कंपनी जो है इनका क्लाइंट्स है। तो अभी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ कि जो दो रीज़न, दो रीज़न में मेरा पहला रीज़न है कि कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट, कंपनी का सेल्स, और सेकंड रीज़न ये है कि कंपनी का जो शेयर होल्डिंग पैटर्न। मैं आप लोगों को पूरा समझाऊंगा, बहुत ही कम टाइम के अंदर आपको समझ में आ जाएगा। आप इसका क्वार्टरली रिजल्ट देख सकते हो कि कंपनी का जो थर्ड क्वार्टर का रिजल्ट है, दिसंबर 2020 का result with respect of September 2020 का रिजल्ट आप देख सकते हो 81 करोड़ का बिजनेस किया था सेकेंड क्वार्टर में और सेम थर्ड क्वार्टर में इन्होंने 128 करोड़ का सेल्स किया है और उसी का हिसाब से नेट प्रॉफिट में जंप आया है और इसी के वजह है कि ये कंपनी के अंदर अच्छा खासा पोटेंशियल है। और सेकेंड जो रीज़न था हम लोगों का वो है प्रोमोटर्स होल्डिंग। आप शेयर होल्डिंग पैटर्न में देख सकते हो, अब मैं रेड मार्क कर दिया, आप नोटिस कर सकते हो कि प्रोमोटर्स होल्डिंग सितंबर 2020 में था 38.15% और सेम थर्ड क्वार्टर में प्रोमोटर परसेंटेज जो है 44.24% है। तो प्रोमोटर्स इसमें बुलिश है, तो आप जो है ये आपका वॉच लिस्ट में आपको रखना चाहिए। तो मैं आप लोगों को ये रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ कि ये स्टॉक को आप जो है आंख बंद करके खरीद लीजिए। मेरा ये रिकमेंडेशन है कि आप इसको वॉच लिस्ट में रखिए। कंपनी अच्छा है, जो लोग रिस्की ट्रेडर है उन्होंने जो है इनके अंदर अभी से, क्योंकि इनका जो अभी प्राइस है ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के आसपास है, ये अभी जो है अच्छा एक मौका है, अच्छा एक एंट्री पॉइंट है। जो कंजर्वेटिव ट्रेडर हो, जो लोग रिटेल इन्वेस्टर मार्केट में अभी अभी एंट्री किया हो, जो बिगिनर्स लेवल में हो, आप लोग जो है स्टॉक को, ये स्टॉक को जो है आपका वॉच लिस्ट में रख सकते हो। स्टॉक को देख के, स्टॉक का मूवमेंट को देख के स्टॉक के ऊपर एक आइडिया आ जाएगा, पेनी स्टॉक के ऊपर एक आइडिया हो जाएगा और रिस्की ट्रेडर जो है वो लोग इसमें जो है थोड़ा-थोड़ा करके पैसा अभी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो ये एंट्री लेवल में। जैसा इनका एंट्री लेवल 35 प्लस रुपये में आता है, इनका जो प्राइस है 35 प्लस आता है, उसके बाद आप जो है इसमें और आपका इन्वेस्टमेंट बढ़ा सकते हो। तो आज के लिए इतना है दोस्तों। वीडियो को अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो में आपका क्या कमेंट है जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा और ऐसे ही बहुत सारा पेनी स्टॉक का अपडेट, स्टॉक मार्केट का अपडेट पाने के लिए चैनल को अभी कभी सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.